दोस्तों, अगर आप लोगों के फ़ोन में भी बार बार ऐड आ रहे हैं, आप लोग जब भी फ़ोन को चला रहे हैं और आप लोगों के फ़ोन पे अपने आप ही जो है ऐड आ रहे हैं और आप लोग उन ऐड से जो है बार बार परेशान हो जाते हैं। आपने देखा होगा कि आप लोग व्हाट्सएप चला रहे हैं, फेसबुक चला रहे हैं, यूट्यूब चला रहे हैं, इंस्टाग्राम चला रहे हैं, तो अकस्मात एक जो ऐड है वो आप लोग के स्क्रीन पे डिस्प्ले हो जाता है, फुल स्क्रीन पे डिस्प्ले होता है, तो उसकी वजह से आप लोग बार बार परेशान हो रहे हैं और आप लोग चाहते हैं बार बार जो आप लोग के फ़ोन पे ऐड आ रहा है वो आप लोग का बंद हो जाए और वो ऐड बार बार ना आए। तो यहाँ पे ऐड जो है हर बार जो है हर बार चेंज होके आ रहा है, कहीं वही ऐड बार बार आ रहा है, तो इससे आप लोग जो है इरिटेट हो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं और आप लोग अपने फ़ोन को चला रहे हैं तो आप लोग चला नहीं पा रहे हैं और आप लोग फिर बाद में फ़ोन को साइड में रख दे रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप लोग के साथ भी ये प्रॉब्लम आ रही है फ़ोन में, आप लोग का फ़ोन में जो है बार बार ऐड आ रहे हैं, तो ये वीडियो आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखिए। इस वीडियो को अगर आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देख लेते हैं तो आप लोग के फ़ोन में बार बार आने वाली जो ऐड की प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मेरे फ़ोन में भी ये प्रॉब्लम आ रही थी, तो मैंने अपनी जो प्रॉब्लम है फिक्स कर ली है। तो मैंने कहा चलो इस पर एक वीडियो बना देता हूँ और आप लोगों को यहाँ पे बता देता हूँ कि आप लोगों को अगर ये प्रॉब्लम आ रही है, आपके फ़ोन में बार बार ऐड आ रहे हैं, तो इसको आप लोग बंद कैसे कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आप लोगों को कुछ ट्रिक्स बताऊँगा, उनको फॉलो करेंगे तो आप लोग के फ़ोन पे आने वाले एड्स जो है बंद हो जाएंगे। तो चलिए मैं आप लोग को स्टेप बाय स्टेप उन ट्रिक्स के बारे में बता देता हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा नाम जान लीजिए, मेरा नाम है सोनू कुशवाहा और आप सभी लोगों का हमारे इस Tech Technical sk channel में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो फिर चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों आप लोगों को फर्स्ट ट्रिक में एक काम करना है, फर्स्ट ट्रिक में आप लोगों को सेटिंग को ओपन करना है और नीचे आना है स्क्रॉल करके। तो ये आप लोग देख सकते हैं, यहाँ मिलेगा आप लोगों को प्राइवेसी प्रोटेक्शन, यहाँ पे आप लोग क्लिक कीजिए और जैसे आप लोग क्लिक करते हैं इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। नीचे आइए और यहाँ मिलेगा स्पेशल परमिशंस, यहाँ पे आप लोग क्लिक कीजिए और इसके बाद यहाँ मिलेगा आप लोगों को डिस्प्ले ओवर अदर ऐप्स, यहाँ पे आप लोग क्लिक कर दीजिए। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे ये लोडिंग होगी और यहाँ पे आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स होंगे सारे के सारे ऐप्स यहाँ पे आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे। अब दोस्तों ये जो डिस्प्ले ओवर the apps है ये सेटिंग आपको नहीं मिल रही है, तो आप लोगों को जो है एक ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे सेटिंग में जैसे ही आएंगे तो यहाँ पे सर्च करने के लिए यहाँ पे आप लोग जैसे यहाँ पे टाइप करेंगे डिस्प्ले, जितना ही डिस्प्ले आप लोग टाइप करेंगे इस तरीके से आ जाएगा डिस्प्ले ओवर अदर ऐप्स, यहाँ आप क्लिक कर दीजिए। अब क्लिक करने के बाद यहाँ मिलेगा डिस्प्ले ओवर अदर ऐप्स, यहाँ क्लिक करिए। अब दोस्तों यहाँ पे जो ऐप्स आप लोगों की आ गई हैं और उनको आप लोग ध्यान से देखिए। अब यहाँ पे आप लोगों को ये चीज़ जो है चेक करनी है कि आप लोग कौन सी ऐप को यूज़ कर रहे हैं और कौन सी ऐप को यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे वो आप लोगों को चेक करना है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे ये जो कैलकुलेटर ऐप है इसको भी मैं यूज़ करता हूँ, कैलेंडर डिजिटल ये आप लोग जो यूज़ करते हैं और ये डिजिटल ये है, यहाँ मैं सिलेक्ट करूँगा। अब ये allow display over other apps दिखा रहा है तो इसको आप लोग बंद कर दीजिए इस तरीके से, ठीक है, बंद कर दीजिए। अब ये देख सकते हो और भी जो एप्लीकेशन है जिसको आप लोग यूज़ नहीं करते हैं, ये गैलरी, तो इसको भी मैं यहाँ पे बंद कर देता हूँ।
तो जो ऐप आप लोग यूज़ नहीं कर रहे हैं तो उनको जो सेटिंग है वो बंद कर दीजिए, ठीक है। ये स्कैनर है, मैं इसको भी यूज़ नहीं करता हूँ तो ऑलरेडी मैंने इसको बंद करके रखा है। अब दोस्तों यहाँ पे ये चीज़ चेक करनी है आप लोगों को और आप लोगों को सेटिंग को डिसेबल करना है। अब आप लोगों को अगली ट्रिक में करना क्या है वो आप लोगों को ध्यान से देखना है और आप लोगों को ध्यान से सुनना है। आप लोगों को जो है चेक करना है कि आप लोगों के फ़ोन में कोई बेस्ट एप्लीकेशन तो नहीं है जिनको आप लोग यूज़ नहीं करते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे मेरे जो एप्लीकेशन आ रही हैं लगभग मैं इनको यूज़ करता हूँ, लेकिन ये आरटीओ एप्लीकेशन मैं इसको यूज़ नहीं करता हूँ, तो इसको अनइंस्टॉल कर दीजिए। तो दोस्तों आप लोग अपने फ़ोन में बेफालतू की जो एप्लीकेशन है जिनको आप यूज़ नहीं करते हैं तो उनको जो है अनइंस्टॉल कर दीजिए, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को अगली ट्रिक में काम करना है, सेटिंग में जाना है और इसके बाद नीचे स्क्रॉल करके आना है और यहाँ मिलेगा आप लोगों को ऐप्स। ऐप्स में जाइए, मैनेज ऐप्स में जाइए और मैनेज ऐप्स में जैसे ही जाएंगे फिर से आप लोगों के फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन होंगे सारे एप्लीकेशन यहाँ पे आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे। अब दोस्तों बारी बारी से जितने भी एप्लीकेशन है सब में जाइए और आप लोगों को इनका जो क्लियर कैच स्टोरेज में जाके क्लियर कैच कर दीजिए। ये क्लियर डेटा दिखा रहा है तो मैं यहाँ पे क्लियर डेटा नहीं करूँगा इस एप्लीकेशन का, तो आप लोग क्लियर डेटा करना चाहें कर सकते हैं, लेकिन आप लोगों को क्लियर डेटा के पहले आप लोगों को क्लियर कैच करना है। क्लियर कैच कर दीजिए, क्लियर डेटा मत करना सभी एप्लीकेशन का और क्लियर कैच कीजिए, ठीक है। अब आप लोगों को करना क्या है, फिर से ऐप्स पे क्लिक करके आप लोगों को मैनेज ऐप्स में जाना है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे उन एप्लीकेशन को चेक कीजिए जिन एप्लीकेशन का नाम है। और दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना, जिस एप्लीकेशन का नाम नहीं है उस ऐप को आप अपने फ़ोन में अनइंस्टॉल कर दीजिए फटाफट से, क्योंकि दोस्तों वो वायरस एप्लीकेशन है और उसी की वजह से आपके फ़ोन में बार बार ऐड आ रहे हैं, तो उसको यहाँ से आप लोग फटाफट से अनइंस्टॉल कर दीजिए, ठीक है। तो ये चीज़ चेक कर लेना, जिस एप्लीकेशन का नाम नहीं आ रहा है, कोई वायरस टाइप का आ रहा है, तो उसको आप कर दीजिए अभी फटाफट से अपने फ़ोन से अनइंस्टॉल, क्योंकि दोस्तों बहुत सारी एप्लीकेशन है जो प्ले स्टोर के अलावा आप लोग कहीं और प्लेटफॉर्म से इंस्टॉल कर रहे हैं तो उसमें क्या होता है कि वायरस होता है, उसकी वजह से आपके फ़ोन में प्रॉब्लम आ सकती है, आपका डेटा हैक हो सकता है और आपके फ़ोन में बार बार ऐड आ सकते हैं। तो ये आप लोगों को जो है यहाँ पे ऐसी एप्लीकेशन जो है देखने के लिए मिल रही है, तो उसको आप अभी इसे यहाँ पे अनइंस्टॉल कर दीजिए। ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ये मेरे पास बहुत सारी जो एप्लीकेशन है यहाँ पे आ रही हैं और इसमें से कोई भी ऐसी एप्लीकेशन नहीं है जिसका नाम है। और आप लोगों को कोई ऐसी एप्लीकेशन लगती है जो आप लोगों के लिए सही नहीं है, आप लोगों को लगता है कि अच्छी एप्लीकेशन नहीं, मैं इसको यूज़ नहीं कर रहा हूँ, तो उसको आप अनइंस्टॉल कर दीजिए। अभी मैं एग्जांपल देता हूँ, ये पिंटरेस्ट एप्लीकेशन में इसको यूज़ नहीं कर रहा हूँ, तो इसको आप लोग यहाँ से अनइंस्टॉल कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है। और ये एप्लीकेशन अनइंस्टॉल हो जाएगी। अब दोस्तों आपको अगली ट्रिक में करना क्या है, क्रोम ब्राउज़र में जाइए और क्रोम ब्राउज़र में जाने के बाद यहाँ पे ऊपर थ्री डॉट मिल जाती है, यहाँ पे चले जाइए और यहाँ मिलेगा आप लोगों को क्लियर ब्राउजिंग डेटा। यहाँ पे क्लिक करके आप लोग इसका जो ब्राउजिंग डेटा है उसको आप लोग क्लियर कर सकते हैं कुछ इस तरीके से।
और इसके बाद यहाँ पे आप लोगों का जो ब्राउजिंग डेटा है वो क्लियर हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पे मैं थ्री डॉट पे दोबारा से क्लिक करता हूँ और जैसे आप लोग थ्री डॉट पे दोबारा से क्लिक करते हैं और यहाँ पे साइट सेटिंग मिल जाती है, क्लिक करिए और नीचे आइए स्क्रॉल करके यहाँ मिलेगा आप लोगों को ये इस तरीके से ऑप्शन। तो यहाँ मिलेगा आप लोगों को साइट सेटिंग, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ मिलेगा लोकेशन। ये परमिशंस जो होती हैं वो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाती हैं। अब आप लोगों को करना क्या है, ये आप लोगों को यहाँ पे ध्यान से देखना है। ऊपर ये ऑल साइट सेटिंग मिल जाती है, यहाँ पे आप लोग क्लिक कीजिए। और दोस्तों ये जो आप लोग देख सकते हैं एप्लीकेशन, ये एप्लीकेशन क्या है कि इसको आप लोगों ने परमिशन दी हुई है। ये जो आप लोग एप्लीकेशन देख रहे हैं ये दोस्तों बहुत ही ख़तरनाक है। और इन एप्लीकेशन जब आप लोग कोई साइट जाते हैं और विजिट करते हैं उसमें आप लोग देखते हैं कभी-कभी अलाउ का ऑप्शन आ जाता है। तो दोस्तों ये परमिशन ले लेती हैं एप्लीकेशन और इसके बाद बार बार ये ऐड छोड़ती रहती हैं। तो यहाँ पे मिलेगा सबसे पहले क्लियर ब्राउजिंग डेटा, यहाँ से आप लोग जो ब्राउजिंग डेटा है वो क्लियर कर सकते हैं, कुकीज़ वगैरह जो है हटा सकते हैं। अभी मैं क्या करता हूँ, ये जो डिलीट ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे मैं क्लिक करके डिलीट एंड रीसेट करूँगा। ये जितनी भी आप साइट को विजिट किया है यहाँ से आप लोग जो है डिलीट कर दीजिए। ये देख सकते हैं जितनी भी साइट हैं इनको आप लोग यहाँ पे डिलीट वाला ऑप्शन आ जाता है यहाँ पे, तो यहाँ से आप लोग सभी साइट को डिलीट कर दीजिए। तो इतना काम करेंगे तो फिलहाल मैं बाद में कर लूँगा। और इतना काम करने के बाद आप लोग के जो ऐड है वो बंद हो जाएंगे। अब फिर से आप लोग सेटिंग में जाइए अगली ट्रिक में और यहाँ पे आप लोगों को गूगल वाला ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप लोग क्लिक करिए। अब जैसे ही आप लोग यहाँ पे गूगल वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो ये इस तरीके से ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे मिलेगा एड्स, एड्स पे क्लिक कीजिए और यहाँ मिलेगा आप लोगों को और डिलीट एडवर्टाइजिंग आईडी और रीसेट एडवर्टाइजिंग आईडी। तो यहाँ से आप लोग डिलीट एडवर्टाइज एडवर्टाइज आईडी जो है आप लोग यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। तो यहाँ से क्या होगा, आपको बार बार ऐड देखने के लिए नहीं मिलेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से गाइस यहाँ पे आप लोग अपने फ़ोन में आने वाले जो एड्स हैं वो बंद कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने जो तरीका बताया उनको फॉलो करके आप लोग जो है अपने फ़ोन में आने वाले बार बार जो एड्स हैं वो बंद कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोगों को फिर से कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप लोग मुझे comment कीजिए, मैं आपको रिप्लाई दूंगा और आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। सो गाइस ये फिलहाल के लिए बस इतना ही। मैं मिलता हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना, टेक केयर, बाय।